जैसे कि आप सबको पता है कि हम इस चानल में बिजनस ओनर का इंटेव्यू दिखाते हैं और यह बताने की कोशिश करते हैं कि आखिर उन्होंने ऐसा क्या अलग किया कि आज वो इतने सक्सेस्फुल हैं इसी सिल्सले को आगे बढ़ाते हुए आज हम आपको मिलवाने वाले हैं जिरो से हीरो तक की जर्नी तैग करने वाले सक्सेस्फुल बिजनस ओनर मिस्टर अशोक खरवार से नमस्कार दोस्तो आज थोड़ा से ब्रिफिंग अपने बारे में आप लोगो बताओंगा छोड़ा थोड़ी सी ब्रिफिंग अपनी कमपनी के बारे में बताओंगा मेरा नम अशोक है अशोक खरवार आज जहां पर हम लोग हैं यहां तक पहुँचने के लिए इस कंपनी को पहुँचने के लिए बहुत कठाईयां का सामना करना पड़ा बहुत परिश्णम करना पड़ा 2017 में 2017 में जब इस कंपनी को जॉइन किया यह मेरे फादर की कंपनी है सौरगे राम लखन खरवार जिन्होंने 83 में यह कंपनी स्टाट करी थी वाटर पूफिंग का काम था हमारा उन्होंने स्टाट किया और मैंने 2017 में इस कंपनी को जॉइन किया 2017 से लेके 2022 तक का जो सफर है बहुत रोमांचिक भी रहा और बहुत कठनाईया भी मुझे फेस करनी पड़ी इस कंपनी को भी फेस करनी पड़ी 2017 में जब मैंने रियल स्टेट को कुट किया जब मैंने रियल स्टेट से निकला क्योंकि रियल स्टेट में बहुत सारी चीज़े मैंने खोई रिलेशन खोये, ठीक है वो अपनी लाइफ का एक पार्ट था, मगर अब मैं दुबारा उस जिंदगी को जीना नहीं चाहूंगा जो निकल चुका, 2017 मैं जब मैंने इस कंपनी को जॉइन किया तो पहला छोटा सा प्रोजेक्ट लिया था हम लोगों ने आदित्य बिड़ला गुरूप के लिए, अराउंड 50 स्कॉयर मीटर का काम था मैस्टिक फ्लोरिंग का, वो दिन है और आज का दिन है, इन 5 साल के अंदर, 6 साल के अंदर, अराउंड पूरे इंडिया को कवर किया हम लोगों ने, आज जब कंपनी ने स्टार्ट किया तो सिर्फ तीन इंप्लाई कंपनी में थे, जिसमें से तीसरा मैं था और दो मेरे साथ थे, जो मेरे फादर के टाइम से रहे हैं, और आज कंपनी के 5-6 प्रोजेक्ट चल रहे हैं, और कोविट टाइम में भी कंपनी ने काम किया, जिसलिया आपने दीखा कि बहुत लोग परशान रहे हैं, बहुत लोगों के साथ उतार चराव रहा है कोविट टाइम में, वगर कंपनी ने प्रियास किया कि ये कंपनी को मुका मिला COVID टाइम में काम करने का तो COVID टाइम में काम किया आज हम लोग HPCL के लिए काम कर रहे हैं हिंदुस्तान पेट्रोलियम के लिए Indian Oil के लिए भारत के लिए भारत गैस के लिए National Highway के लिए, Railway के लिए कई सारी जो अच्छी कंपनिया हैं उनके लिए हमने मैस्टिक फ्लोरिंग का काम किया आज मैं थोड़ा सा ब्रिफिंग इस जिस कंपनी में हम लोग खड़े हैं ये HPCL का बार्टिंग प्लांट है, LPG बार्टिंग प्लांट है जहां पर अभी हम लोग जिस शेड में हैं यहां पर फिलिंग शेड बोला जाता है तो मैं अपने बारे में जो है और जो अपनी कंपनी के बारे में है वो अभी थोड़े से दो लाइन में ही बताना चाहूंगा कि कंपनी ने या फिर मैंने बहुत कुछ खोया है यहां तक पहुचने के लिए यहां तक पानी के लिए और उम्मीद है कि और भी आगे जाएंगे इंडिया की पहली कमपनी है जो 27 स्टेट में मेस्टेक फ्लोरिंग का काम किया है तो कि बहुत सारी कहानिया है बहुत सारे अपने multi नियां अपने साथ के इसांद ते कैles यहां पर चांडल वर जाते हैं ठीकर यह सारा आधिया है दूसरा के बरसे हाँ और हांपर अभी जो वमारा चल रहा है मैं आपको दिख लाओंगा यह साइड में हमारी टीम का टीम के मिस्ट्री है जो यह रिपेर वक्क कर रहे हैं एगमेंट कि यह इसके नीचे आर्चिसी था जिसको तोड़ा गया था तो इस मशीन को बैठाने के लिए यह एछपी गैस का जो मांटें इसलेज है अल्पीजी स्टोरेज यहां पर सारा आल्पीजी स्टोर होता है फिर इस पंप के दोरह यह फिलिंग शेड में जाता है सामने अल्पीजी यह सारा हमने वर्क किया हुआ है यह कॉलम का डेड़ मतर का मेस्टिक वर्क है अब मैं आपको दिखला रहा हूं जो कि हमारा रिपेर वर्क चल रहा है वह मैनुवली मैटेरियल बनता है हम लोगों का वह मैं आपको दिखला कर इस वीडियो को फिर बंद करूंगा फिर नई साइड आएगी अपनी नई साइड पर मैं आपको सारा ब्रीफ करूंगा ने प्रोजेक्ट को लेकर यह देखिए सामने दोस्तों यह हमारा उसमाइब ונה करते हैं जो मैटेरियल बन रहा है जो रेपेर बने रही है विटउमीन गरम हो रहा है उसमें मैस्टिक बन रहा हैं यह जो वेस में रेंस्टिक था उसको रिसाइकल कर रहे हैं हम लोग और यह आप देख रहे हैं, पुरा शेट, दूब बहुत अच्छी हो रही है, आगे का, जो आगे के फिलिंग और लोडिंग शेड है, वो है, एक अन्रेयर है, ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू, मशीन हमारी दूसरी रफ है, नई साइट पे मैं आपको, इससे भी अच्छी, य यू.